दरभंगा चला में आगामी 11 और बार को दरभंगा के दरखबार हौल में आयोजित प्रदीस कारिशमिती की पैठक की तयारी को लेकर भाजपा का प्रेशवारता दो दिवस्य कारजगर में कैंदरीय मंत्री के साथ बिहार सरकार के मंत्री रहेंगे उपस्तित भारती जंता प दरभंगा के दरभंगा के दरभंगा के दरभंगा के दरभंगा में आयोजित प्रदेशकार समिती की पैठक की तयारी को लेकर जानकारी दिया गया है काजगर में सिरकत करेंगे बिहार प्रदेश के सभी जला अध्यक्ष जला महामंत्री प्रदेशकार समिती के सद्यस भा पर्देश अध्यक्ष सर्वोज रंजन पटेल ने कहा कि सर्वांगिंग विकास की द्रिष्टी कून के साथ और देश के ससक्त सम्रिधी और आत्मिर्फर भारत के निवान के मंत्र के साथ पर्देश कारिशमिर्थी की सुरुवात होगी अध्यक्ष मानिय जगनाख ठाकूर जी से कि अगामी 11 और 12 सितंबर को दर्भंगा के मितला के जो हिर्देश के दि दर्भंगा है जर्भंगा में भारतिय जन्ता पार्टी किसान मोर्चा बिहार पर्देश का दो दिवसिय कार्जकारणी की बैठक होने वाली है और उस बैठक की कैसे सफल हो उसकी सफलता है तू बेवस्था है तू आज हम लोग उसकी समिच्छा के लिए यहां उपस्तित हुए है और उस बैठक में पूरे बिहार के हमारे जिला के अध्यक्षे जिला के महा मंतरी परदेश कार्जकारणी के सदस उपस्तित होने वाले हैं परदेश के तमाम जो हमारे बडिश्टिक नेता है परदेश के जो मंतरी हैं भागपा से और केंद्रिये मंत्री आदर्निये नित्या नानलाय जी इस बैठक में उपस्तित होने वाले हैं पूरे बिहार के किसान मोर्चा के कर्ज़करताओं को अपना मारदर्शन देने वाले हैं केंद्र की सरकार आदर निये मोदी जी के सरकार ने किसानों के गास मंत्री गिरिराज सिंग जी भी उपस्तित होने वाले और हमारे राश्टी उपाद्यक जी ने बताया कि जी किस तरह से केंद्र की सरकार ने देश भर के किसानों की आमदनी कैसे दुगनी हो उनके आफ्थिक कि समिर्दी कैसे हो इसके लिए लगाने में तरब यहाद है और इनको मैंधूर पार्टी कर्व सालच दो कि दो दिवस्य कार समीती दर्भंगा में 11 और 12 सक्टम्बर पुपने वली है कि दिवस्य कार समानिये जगनार ठाकुर जी से यगामी 11 और 12 सक्टम्बर